नमस्ते, मैं हूँ अम्रिता राइचन और आप सब का स्वागत है मामी का मैजिक में कल में जब अगस्ते को प्लैनेट्स के बारे में सिखा रही थी तो ना जाने क्यों जब तक मैं सैटन पे पहुंचूं वो अटक जाए समा उसे सैटन का नाम याद ही नहीं हो रहा था तो मैंने सोचा मैं क्या करूँ देन आइ रियलाइज कि क्यों ना कुछ मस्ती की जाए कुछ मैजिक किया जाए और उसे ये वर्ड सखाया जाए इसी से इंस्पिरेशन ली मैंने अपनी अगली रेसिपी की जिसका नाम है साटन एग्स सबसे पहले आप लीजे एक ब्रेट स्लाइस और उसे कुकी काटर के हल्प से डोनट की शेप में कात लीजे सो एक राउंड लीजे एक बड़ा सर्कल लीजे और एक छोटा और इसे इस तरह से हम कात लेंगे अच्छे से दबाईए और जो इसके साइड्स है ये निकाल लीजे इस तरह से निकाल लीजे दोनों तरफ आप बटर लगाएए इसी तरह से आप दूसरे साइड में भी बटर लगाएए अब इसे आप रख दीजे एक प्रेट पे और इसी तरह दो तीन और ब्रेट स्लाइस को आप डोनट के शेप में कात लीजिए इसमें भी आप बटर लगाये और इसे भी एक प्रेट में रख दीजे अब आप तवे को आउन कर दीजे और उसे थोड़ी देर गर्म होने दीजे और तब तक लेट्स चॉप सम काप्सिकम मैं यूजरी ट्राइ करती हूँ जितने ज्यादा कलर्स यूज कर सकती किसी भी डिश में ट्राइ करती हूँ कि यूज कर लूँ अब इसे आप पतले-पतले इसके जूलियन्स काटके इसे बारी की से हम चॉप कर लेंगे काप्सिकम इस अगें वेरी गुट फर चिल्डन हमारे लिए सब के लिए बहुत अच्छा है इसमें बहुत मिनरल्स होते हैं अब यह सालेज में यूज कर सकते हैं और खाने में भी यूज कर सकते हैं अब इन चॉप्ट कालरफुल काप्सिकम को हम एक बोल में निकाल लेते हैं और राइट अब जिस ब्रेट के स्लाइसे पे आपने बाटर लगाया था उसे आप डालिये तवे पर अब इसी के अंदर हम इस तरह से एक अंडा फोर देंगे अब यह चॉप्ट काप्सिकम को आप सर्कल के अराउंड इसे डाल दीजिए अब आप साइट से जो एक्स्ट्रा वाइट बाहर आ गया है उसे स्क्रेप करके निकाल दीजिए विकर्स वेल वांट थेम तो लोक लाइक साटन एग्स अब एक प्लेट में आप इस तरह से इसे निकाल लीजिए अब आप जितने चाहें उतने साटन एक्स बना लीजिए और अपने मन पसंद तरीके मन पसंद सॉस जाम बटर के साथ सर्फ कीजिए चलिए दीखते हैं इसका एक क्विक रिकाब शाटन एक्स बनाने के लिए तीन से चार ब्रेटभ स्लाइस को कुकी कटर से काट कर दोनों तरफ मक्षन लगा लें फिर एक बोल में एक बड़ा चमच बारी कटी लाल शिम्ला मिर्च, एक बड़ा चमच बारी कटी हरी शिम्ला मिर्च और एक बड़ा चमच बारी कटी पीली शिम्ला मिर्च डाल कर अच्छे से मिला ले अब गरम तवे पर ब्रेट की स्लाइस डालें, उपर से अंडा डाल कर शिमला मिर्च के मिक्स्चर से डेकोरेट करके टोमाटो सॉस के साथ गरमा गरम सर्फ करें